हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं एक ऐसी बड़ी स्कॉलरशिप स्कीम के बारे में जिसमें बहुत से विद्यार्थियों को, एक लाख विद्यार्थियों को स्कॉलरशिप मिलती है। दस हज़ार रुपये की स्कॉलरशिप एक लाख विद्यार्थियों को दी जाती है। साथ ही साथ चयनित विद्यार्थियों को विदेश यात्रा का अवसर भी मिलता है। और वो स्कीम है inspire Manak award scheme. Inspire Manak award scheme 2021 के फॉर्म जारी हो चुके हैं, इसका नोटिफिकेशन आ चुका है। इस स्कीम में आप कैसे अप्लाई करेंगे, कौन से विद्यार्थी अप्लाई करेंगे और क्या करना होगा, इसको अच्छे से समझ लीजिए। Inspire Manak award scheme department of science and technology Bharat सरकार का एक फ्लैगशिप प्रोग्राम है, जिसमें विज्ञान के क्षेत्र में अनुसंधान को बढ़ावा देने के लिए विद्यार्थियों को ये छात्रवृत्ति दी जाती है। क्लास सिक्स से लेकर के जो विद्यार्थी 2021 में टेंथ क्लास पास कर रहे हैं, उन सभी विद्यार्थियों को ये फेलोशिप मिलने वाली है। वो विद्यार्थी जो सिक्स से लेकर टेंथ पास आउट हुए हैं वो अप्लाई करने के पात्र हैं। उम्र 10 से 15 वर्ष के बीच होनी चाहिए। उन्हें करना क्या है? उन्हें विज्ञान के क्षेत्र में कुछ मौलिक प्रोजेक्ट्स बनाने हैं, ओरिजिनल थॉट के, इनोवेटिव अप्रोच के मॉडल्स बनाने हैं, प्रोटोटाइप बनाने हैं और वो प्रोजेक्ट्स जिले स्तर पर होने वाली जो प्रतियोगिता है उसमें रखे जाएंगे। जिले स्तर पर अगर आपका प्रोजेक्ट चयनित होता है तो राज्य स्तर पर और राज्य स्तर से राष्ट्रीय स्तर पर आपको अवसर दिया जाएगा। प्रत्येक विद्यार्थी जो इस स्कीम में इनरोल होंगे उनको दस हज़ार रुपये की स्कॉलरशिप दी जाएगी। प्रत्येक जिले में दस हज़ार विद्यार्थियों को ये स्कॉलरशिप दी जाती है और एक हज़ार विद्यार्थियों का चयन राज्य स्तर पर होता है और राष्ट्रीय स्तर पर एक लाख विद्यार्थियों का चयन होता है और इन सभी को स्कॉलरशिप दी जाती है। राष्ट्रीय स्तर पर जो विद्यार्थी चयनित होते हैं, जिनका मॉडल अप्रूव होता है, उन्हें विदेश यात्रा का भी अवसर प्राप्त होता है। ओके, तो इस फॉर्म को आप कैसे भरेंगे, इसका notification E M I A S portal पर जारी हो चुका है।
पोर्टल है E M I A S, E management inspire Manak scheme, ये पोर्टल है। इस पोर्टल पर जाकर के आपको पहले अपने को रजिस्टर करना है। रजिस्टर करने के बाद आपको अपनी लॉगिन आईडी मिल जाएगी, उससे फॉर्म को फिलअप करना है। फॉर्म में आपको अपने विद्यालय का यूडाइस नंबर भरना है, आपका आधार कार्ड, मूल निवास प्रमाण पत्र, मोबाइल नंबर और आपकी एक पासबुक भी होनी चाहिए, जिस पासबुक में आपकी स्कॉलरशिप ट्रांसफ़र होगी। तो ऐसे विद्यार्थी जो इंस्पायर मानक अवार्ड स्कीम में अप्लाई करने जा रहे हैं, उनको ये डॉक्यूमेंट रेडी रखना है। क्या क्या? आधार कार्ड, मूल निवास, पासबुक किसी नेशनलाइज्ड बैंक की, साथ ही साथ एक फ़ोटो। ओके, अब E M I S portal पर आप फॉर्म अपना अपलोड कर देंगे और उसके बाद एक बहुत ही इनोवेटिव प्रोजेक्ट आपको तैयार करना है, मॉडल तैयार करना है उसकी थीम के साथ, जो कि जिले स्तर पर एग्जिबिट किया जाएगा। बच्चों, आप जो मॉडल बनाएंगे वो मॉडल मौलिक हो, कॉपी किया ना हो। बहुत से बच्चे यूट्यूब और दूसरे स्थानों से कॉपी करके अपना मॉडल बनाते हैं, ऐसा नहीं है। जो मिनिस्ट्री ऑफ साइंस है वो चाहती है कि विद्यार्थी अपनी मौलिक सोच के मॉडल बनाएं, कुछ नई तकनीक विकसित करने का उनके मस्तिष्क में कोई अलग तरीका हो तो उससे संबंधित मॉडल बनाएं, पर्यावरण को बचाने से संबंधित, तकनीक को और बेहतर कैसे बनाया जाए इससे संबंधित कोई अगर आपको अनोखा नया आइडिया हो तो उस नए आइडिया पर आधारित आपका मॉडल होना चाहिए। प्रायः ऐसे मॉडल चयनित होते हैं जो लागत में भी कम हो और जिनकी तकनीक एकदम आधुनिक हो। तो इस बात को आप ध्यान में रख करके अपने प्रोजेक्ट को तैयार करेंगे, अपने मॉडल को बनाएंगे और इस स्कीम से जुड़ करके आप अपनी वैज्ञानिक प्रतिभा को प्रदर्शित करने का एक अच्छा अवसर पा सकते हैं। साथ ही साथ स्कॉलरशिप और विदेश यात्रा का भी लाभ आपको मिलने जा रहा है। तो फॉर्म जल्दी अप्लाई करें। इंस्पायर मानक अवार्ड स्कीम में अप्लाई करने की लास्ट डेट 15 अक्टूबर है। इससे पहले अपना फॉर्म भरें। Have a good luck.